इस वीडियो में जानेंगे किस तरीके से आप एक 6 figure online academy तैयार कर सकते हैं। नमस्ते, स्वागत है आपका Teachmore में, मैं हूं विश्वनाथ और ये वीडियो बहुत ही एक्साइटिंग है। डेफिनेटली आपको लग रहा होगा 6 figure online academy definitely आप चाहते हैं, पर किस तरीके से आप कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके हैं। कुछ टिप्स मैं आपको बताऊंगा, अगर उसको आप फॉलो करते हैं, उसको आप इंप्लीमेंट करते हैं, अडेप्ट करते हैं, तो फिर आपके बिजनेस को, आपके Online Academy को ग्रो करने से कोई भी नहीं रोक सकता। तो सबसे पहला चीज़ जो आपको ध्यान में रखना है वो है थिंक बैकवर्ड्स। आप सोच रहे हैं थिंक बैकवर्ड्स मतलब पीछे की तरफ देख के सोचना है क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। यहाँ पे आपको जो जर्नी, जिस जर्नी में आप लेके जाना चाहते हैं अपने ऑडियंस को, फॉर एग्जांपल एक स्टूडेंट है, वो एक पॉइंट से लेके एक सेकंड पॉइंट तक जाना चाहता है। फॉर एग्जांपल उसको अगर ग्राफिक डिजाइनिंग नहीं आता है, फॉर एग्जांपल अगर आप उसको कैनवा सिखाना चाहते हैं और वो सीखना चाहता है, वो पहुंचना चाहता है जहां से वो कैनवा के माध्यम से ग्राफिक डिजाइनिंग कर रहा है और ग्राफिक डिजाइनिंग से वो क्या कर रहा है, अर्न कर रहा है। तो ये जो जर्नी है, इस जर्नी को कैसे कंप्लीट करें? आप सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट हैं, आप उस स्टूडेंट को मदद कर सकते हैं पॉइंट वन से पॉइंट टू तक जाने में। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से सोचना पड़ेगा कि अगर वो पॉइंट टू में ऑलरेडी पहुंच चुका है तो वो पॉइंट वन पे जहाँ पे वो है, वो किस तरीके से, किस स्टेप बाय स्टेप कौन सा वो हर्डल रहेगा जिसको ओवरकम करना है, और as an expert, as a subject matter expert आप उसको कैसे हेल्प कर सकते हैं। यानी पॉइंट वन से पॉइंट टू तक जाने के लिए जो भी स्टेप होगा उसको आप कैसे मदद करके स्टेप बाय स्टेप उस स्टूडेंट को लेके जा सकते हैं। So that is a very essential thing. यानी कि सिर्फ मैंने कोर्सेज बना दिया, अपलोड कर दिया, ऐसे काम नहीं चलता है। आपके कोर्सेज को इस तरीके से तैयार करना पड़ेगा कि जो स्टूडेंट पॉइंट वन में अटका हुआ है उसको मदद चाहिए, आप उसको हेल्प कर पाएंगे ताकि वो पॉइंट टू तक आसानी से पहुंच सके। I hope ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया कि यहाँ पे आउटकम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, पर आउटकम के साथ साथ आपको process नहीं भूलना है। यहाँ पे process पे भी आपको फोकस करना है। सिर्फ मैंने आउटकम सिखा दिया, बोल दिया कि आप ऐसे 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 कर लो हो जाएगा, it does not work like that. Outcome तो डेफिनेटली है, वो तो एंड गोल है, बट उस जगह पे पहुंचने के लिए जो process आप लेके जाएंगे, जिस मीडियम से आप उसको लेके जाएंगे, उस स्टूडेंट को लेके जाएंगे, that is also very essential कि किस तरीके से आप कंटेंट को तैयार करें, किस तरीके से आप डिलीवर करें, किस लेंथ में, यानी वीडियो का लेंथ भी बहुत यहाँ पे मैटर करता है। अगर आपने तीस मिनट का वीडियो बनाया, टिपिकली ज़्यादा लोग उसको नहीं देख पाएंगे, पर अगर आप हर एक वीडियो को, फॉर एग्जांपल तीस मिनट का आपने पांच वीडियो बनाया, यानी डेढ़ सौ मिनट का आपका कंटेंट है, पर उसी जगह पे वो डेढ़ सौ मिनट के कंटेंट को अगर आप पाँच मिनट के वीडियो में अगर बनाते हैं तो कितने वीडियोस बनते हैं, तीस वीडियो बनते हैं। तो यहाँ पे उस स्टूडेंट के लिए वो ईजी हो जाता है। तो यहाँ पे process के ऊपर आपको डेफिनेटली फोकस करना पड़ेगा ताकि आपका जो जर्नी होता है, यानी सीखने का जो जर्नी होता है, वो बहुत ही ईजी हो जाएगा आपके स्टूडेंट के लिए, आपके ऑडियंस के लिए, ताकि आपके साथ आपके हेल्प लेके, आपका हेल्प लेके वो अपने मुकाम तक या आउटकम तक ईजिली पहुंच सके। यहाँ पे तो आपको डेस्टिनेशन पता हो गया, आउटकम पता हो गया, फिर उसके बाद process तो आपको समझ में आ गया, वेरी गुड। पर यहाँ पे आपको अपना एनर्जी भी दिखाना पड़ेगा। सिर्फ आपने वीडियो लेक्चर बना दिया and you are like not having any energy, तो वहाँ पे स्टूडेंट एंगेज होगा? डेफिनेटली नहीं होगा। तो इस जगह पे आपका एनर्जी भी आपको दिखाना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आपको हमेशा चिल्लाते रहना पड़ेगा, ऐसा नहीं है, बट आपको थोड़ा एनर्जेटिक लेवल से, ताकि आपका जो स्टूडेंट है वो आपके साथ एंगेज करे। यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि अगर आप पाँच मिनट का भी वीडियोस बनाते हैं, पर पाँच मिनट का वीडियो अगर बोरिंग हो जाता है तो वो पाँच मिनट भी कोई नहीं देखेगा। So that is the reason why your content has to be made in a way ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एंगेज कर पाएँ। उनको जितना ज़्यादा एंगेजमेंट होगा उतना ही ज़्यादा आपका नॉलेज ट्रांसफ़र होगा, जितना ज़्यादा नॉलेज ट्रांसफ़र होगा उतना ही जल्दी, उतने ही अच्छे तरीके से आपके स्टूडेंट्स आपके कंटेंट को अब्जॉर्ब कर पाएंगे और सीख पाएंगे। आई होप ये आपको समझ में आ गया। कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है ज़रूर मैं बताइएगा, और हमारी टीम तो है आपको मदद करने के लिए। कोई भी प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली आप हमारी टीम के साथ जुड़ सकते हैं। और उसी के साथ साथ आपने कंटेंट तैयार कर लिया, पूरा जर्नी आपने तैयार कर लिया, आपने उसको पुटअप कर दिया, लॉन्च कर दिया कोर्स को। पर यहाँ पे अगर आप अपने ऑडियंस के साथ कनेक्ट नहीं करते, उनको मदद नहीं करते, उनके साथ इंटरेक्ट नहीं करते, उनका फीडबैक नहीं लेते, तो फिर कोई फ़ायदा है? फ़ायदा ऑब्वियसली नहीं है और यहाँ पे नुकसान भी नहीं है। पर यहाँ पे नुकसान आपका ये होगा कि जो स्टूडेंट से आपको फीडबैक मिलने वाला है, जो ऑडियंस से आपको वैल्यूएबल फीडबैक मिलने वाला है, वो आप इग्नोर कर देंगे। और डेफिनेटली लेटर ऑन उस कंटेंट को भी तो आपको इंप्रूव करना है, उसको और भी बेहतर बनाना है, उसको और भी ज़्यादा वैल्यूएबल बनाना है, वो आप नहीं बना पाएंगे। So that is the reason why it is very important to build and connect with your audience. वो आपका ऑनलाइन भी हो सकता है, through a webinar, through text, through email. आप अपने ऑडियंस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये जितना ज़्यादा आप कनेक्ट करके करेंगे अपने ऑडियंस के साथ, उतना ही ज़्यादा रेफरल आपको मिलेगा, उतना ही ज़्यादा आप उनको बता सकेंगे, डेटा भी आपके पास आएगा ना, आप उनको ईमेल मार्केटिंग कर पाएंगे, व्हाट्सएप मार्केटिंग कर पाएंगे और उन्हें बता पाएंगे कि आप हमारे कोर्सेज को, अगर आपको हमारे कोर्सेज से बेनिफिट मिला है, वो कोर्स आप अपने सर्कल में भी प्रमोट करो और लोगों को भी बताओ। वर्ड ऑफ माउथ रेफरल के माध्यम से आप ज़्यादा लोगों को अट्रैक्ट भी कर पाएंगे, मार्केटिंग और एडवर्टीजमेंट कॉस्ट भी आपका कम होगा और डेफिनेटली आपका कन्वर्जन भी बढ़ेगा। कन्वर्जन बढ़ेगा तो क्या होगा, रेवेन्यू बढ़ेगा। रेवेन्यू बढ़ेगा तो क्या होगा, आप 6 फिगर तक ईजिली पहुंच भी पाओगे। तो अभी आपने इंटरेक्ट कर लिया, बहुत अच्छी बात है, पर यहाँ पे आपके स्टूडेंट्स को, यानी आपके जो ऑडियंस है जो आपके पास आ रहे हैं, आपके आपके साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, उनको कुछ ऐसा ऑफर करना पड़ेगा ताकि उनको भी बेटर लगे। फॉर एग्जांपल, अगर आप एक उनको चेकलिस्ट प्रोवाइड करते हैं कि अगर आप कैनवा सीख के ग्राफिक डिजाइनिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे जाके आप फ्री कोर्स हमारा देख सकते हैं, फ्री वीडियोस हमारा देख सकते हैं, जिससे आपको डेफिनेटली फ़ायदा होगा, आपको नॉलेज मिलेगा और उस नॉलेज को लेकर आप थोड़ा सा इंप्रूव कर सकते हैं। और पूरा इंप्रूव करना चाहते हैं, पॉइंट वन टू पॉइंट टू जाना चाहते हैं तो मेरा कोर्स डेफिनेटली करें। तो ऐसे ही आप बहुत ही आसानी से अपने ऑडियंस को डिलाइट कर सकते हैं, अट्रैक्ट कर सकते हैं, एंगेज कर सकते हैं और सेल भी कर सकते हैं। तो पांच पॉइंट मैंने कवर कर लिए। कौन सा पॉइंट आपको सही लगा मुझे डेफिनेटली बताइएगा। अभी आ जाता है छठा पॉइंट, वो हो जाता है मेक इट एक्सक्लूसिव। एक्सक्लूसिव का मतलब ये नहीं कि आपको सबसे अलग होना पड़ेगा, क्योंकि सीखने का प्रोसेस तो सेम है, पर आपको इस तरीके से उसको बताना पड़ेगा, इस तरीके से डिलीवर करना पड़ेगा ताकि वो एक्सक्लूसिव हो जाता है आपके लिए। तो इसलिए आप देखोगे बहुत सारे ऐसे कंटेंट क्रिएटर्स हैं, उनका स्टाइल अलग है, उनका सेटअप अलग है, उनका डिलीवरी का मेथड जो है वो अलग है। यहाँ पे आपको ऐसा कुछ करना पड़ेगा, ये आपके पर्सनालिटी के ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरीके से डिलीवर करना चाहते हैं। अगर आप बहुत ही अच्छे से एनर्जेटिक लेवल से अगर बात कर पाएंगे तो definitely that will be a very exclusive thing for you and something which is very exclusive जो आप अपने ऑडियंस को ऑफर कर रहे हैं। So make sure that whatever the content you are providing to them, it's not generic कि गूगल किया कहीं पे भी मिल गया, ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसा कंटेंट आपको बनाना पड़ेगा क्योंकि आप एक्सपर्ट हैं, आपको पता है कि कैसे पॉइंट वन से पॉइंट टू तक लेके जाना है, कैसे उनको मदद करना है, कैसे उनको करियर ग्रोथ में और करियर को आगे बढ़ाने में मैं कैसे मदद कर सकता हूँ। इसी जगह पर तो आप उनको मदद कर रहे हैं, आपके कोर्सेज उनको मदद कर रहे हैं ताकि वो आपसे सीख के अपने लाइफ को और भी बेहतर बना सकें। So make sure that whatever that you are offering to them is very exclusive और वो उनको कहीं पे भी नहीं मिलेगा, सिर्फ आपके पास मिलेगा। तो इसी तरीके से these are the six secrets that I have told you कि जिसके माध्यम से आप बहुत ही आसानी से 6 figure online academy तैयार कर सकते हैं। रॉकेट साइंस एकदम नहीं है, आप डेफिनेटली कर पाएंगे और डेफिनेटली कर पाएंगे। इसलिए आप ये वीडियो देख रहे हैं और Teachmore के माध्यम से आप अपने कोर्सेज को बहुत ही आसानी से लॉन्च कर सकते हैं, लार्जर ऑडियंस तक पहुंच सकते हैं और ज़्यादा लोगों तक एंगेज करके अपना 6 figure online academy भी तैयार कर सकते हैं।